जाध्धानी राइपुर में मनु वैग्यानिक आउशधी सेवा संस्था की सचिव अर्चना सिंग ने सरहानिय पहल की है जहां एक 56 बर्षी बुजर्ग अशोक नुशकर जिनका एक पैर पूरी तरह डैमेज हो गया है जिने संस्था ने राइपुर के आमबेटकर अस्पताल में लाया गया वहीं मीदिया को जानकारी देते हुए अर्चना सिंग ने कहा कि अशोक के पैरों की हालत बड़ी गंभीर थी जिसके पश्चात अशोक नुशकर को राइपुर लाया गया और उनका इलाज करवाया जा रहा है जिसकी पूरी देख़ाल संस्था कर रही है यह था कि एक पेशेंट है अशोक नुशकर पश्चिम बंगाल के निवासी है यहां हमको देव भोग में यह मिरिक्मित्र है शुबं भटनागर पत्रकार है उन्होंने इनको देखा 17 जून को उसके बाद गौरी शंकर जी है वहाँ समात से भी है उनके सही योग से यहां मेकाहरा उनको ले के आए हॉस्पिटल उनका एक पैर बाया पैर पूरा सड़ चुका था मैगेट्स पड़ गए थे कीडे पड़ चुके थे पैर पूरा खा गए थे तो उनके ट्रीटमेंट के लिए संस्था आगे आई हमारी संस्थाइन का 18 जून से ट्रीटमेंट करवारी है मेकाहरा में